हाय गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Online Fraud या फिर साइबर स्कैम्स के ऊपर कि अगर आपके साथ Online Fraud या फिर cyber fraud हुआ है तो किस तरीके से आप अपना पैसा वापस पा सकते हो। हालांकि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं जहां पे आपको हर तरीके से बताया गया है कि अगर आपके साथ Online Fraud या फिर साइबर स्कैम होता है तो किस तरीके से आप लोग अपना पैसा वापस पा सकते हो। बट यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा टिप दूंगा जिसकी मदद से आपका पैसा में भी आपको जल्दी रिकवर हो जाएगा। और उसके अलावा आपको कुछ प्रूफ भी दिखाऊंगा जहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर का पैसा वापस हुआ है। हर वीडियो में मैं कोई ना कोई प्रूफ लगाता हूँ ताकि आपको मोटिवेशन मिले, बट वो जो प्रूफ होते हैं वो दस हज़ार, बीस हज़ार या फिर पचास हज़ार के होते हैं। बट यहाँ पे आज की इस वीडियो में आपको मैं जो प्रूफ दिखाने वाला हूँ उसमें टोटल छः से सात लाख रुपए हमारे सब्सक्राइबर के वापस हुए हैं। तो मतलब ये काफ़ी बड़ी अमाउंट होती है कि इतनी बड़ी अमाउंट साइबर स्कैम के बाद वापस हो सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करना और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो गाइस अभी Online Fraud या साइबर स्कैम अभी काफ़ी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। स्कैमर कोई ना कोई तरीका निकालते रहते हैं आप लोगों के साथ Fraud करने के लिए, चाहे वो पैसे डबल करने वाला स्कैम हो या फिर टास्क स्कैम हो या फिर पेंसिल का स्कैम हो। मतलब हर तरीके से स्कैमर तैयार बैठा हुआ है। आप जहाँ पे भी ट्रैप में फंस गए वहाँ पे आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली कर देंगे। तो अभी मैं जिस स्कैम के बारे में बात करने वाला हूँ, ये स्कैम हमारे पास आया था मे बी जनवरी या फरवरी के आसपास, जी हाँ जनवरी में आया था। और अभी तक मैंने इसके ऊपर वीडियो इस वजह से नहीं बनाई बिकॉज मैं दो तीन महीने से बीमार चल रहा था एंड मैंने जो अपनी कंसल्टेंसी सर्विसेज थी वो भी बंद की हुई थी बिकॉज एक एक केस को कई बार देखने में दो या तीन घंटे लग जाते हैं। एंड कई बार केस इतना बड़ा होता है जैसे पंद्रह या बीस लाख के Fraud का आ गया तो फिर वहाँ पे ट्रांजेक्शन इतनी ज़्यादा होती है ना कि उनको क्रॉस चेक करने में पूरा पूरा दिन में निकल जाता है बिकॉज हर चीज़ बारीकी से देखनी पड़ती है, एक सिंगल मिस्टेक से भी काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो इस वजह से मैंने ये वीडियो नहीं बनाई थी, तो अभी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। तो गाइज ये जो सब्सक्राइबर है ये मुंबई के रहने वाले थे और इनके साथ जो Fraud हुआ था, इन्होंने Instagram पे कोई ऐड देखी थी जहाँ पे पैसा बताया जा रहा था कि आप डबल कर सकते हो क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट करके। फॉर एग्जांपल आप टू थाउजेंड इन्वेस्ट करते हो तो उसके बदले आपको टेन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास देखने को मिलेगा। तो इन्होंने भी इन्वेस्ट किया और करते करते अप्रोक्स दस से बारह लाख रुपए वहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए, जो कि एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है। एंड इसके बाद इन्हें पता चलता है कि मतलब ये स्कैम है, एक तरीके का Fraud है। तो मे बी इन्होंने हमारी वीडियोस देखी थी तो वहाँ से जाके इन्होंने कंप्लेन तो रजिस्टर करवा दी। तो इन्होंने हमें मैसेज किया कि सर हमने अपनी जो कंप्लेन है वो साइबर क्राइम के अंदर रजिस्टर करवा दी है और उसके आगे का प्रोसेस आप हमें बता दो ताकि पैसा रिकवर करने में हमारी हेल्प हो सके, बिकॉज इतना ज़्यादा बड़ा Fraud था। तो फिर अगर आप साइबर क्राइम के अंदर अपनी कंप्लेन को रजिस्टर करवाते हो तो एटलीस्ट आपको 48 टू 72 आवर आपको वेट करना पड़ता है ताकि उसके ऊपर कोई स्टेटस अपडेट हो। मतलब ट्रैक करने में इतना टाइम तो नॉर्मली लग ही जाता है। तो मैंने इनको बोला कि आप दो से तीन दिन वेट कीजिए, उसके बाद मुझे बताइए, जब कोई स्टेटस उस पर अपडेट होगा उस स्टेटस के अकॉर्डिंग आपको मैं गाइड कर दूंगा कि आपको नेक्स्ट क्या करना चाहिए। तो फिर तीन दिन बाद इन्होंने मेरे को मैसेज किया कि सर इसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं हुआ, मतलब स्टिल ये कंप्लेंट पेंडिंग आ रही है। अब पेंडिंग कंप्लेंट के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है कि आपकी कंप्लेंट पेंडिंग क्यों होती है। उसके लिए एक छोटा सा रीज़न ये होता है कि आपने जो कंप्लेंट करवाई है वो गलत है, उसके ऊपर जो आपने डिटेल डाली है वो गलत है। तो फिर मैंने इनसे कंप्लेंट की कॉपी ली कि आप मुझे अपनी कंप्लेंट की कॉपी डाउनलोड करके दो।
तो फिर इनके पास कंप्लेंट कॉपी नहीं थी, तो फिर लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड लेके मैंने खुद ही कंप्लेंट चेक की, तो पता लगा कि वो पूरी की पूरी कंप्लेंट ही गलत है। इन्होंने कंप्लेंट डाल दी थी क्रिप्टो फ्रॉड के अंदर। असल में क्रिप्टो एक फ्रॉड है, आपने क्रिप्टो में पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया, आपने जिस पर्सन को पैसा दिया है, आपने यूपीआई या बैंक ट्रांसफ़र किया, तो उसकी कंप्लेंट क्रिप्टो में जाएगी नहीं, वो जाएगी किसी और चीज़ में, ठीक है। तो फिर इन्होंने जो कंप्लेंट डाली थी वो क्रिप्टो के अंदर डाली थी, बट इन्होंने पैसा क्रिप्टो में नहीं दिया था, तो वो कंप्लेंट टोटली रॉन्ग काउंट होती थी, तो फिर उस वजह से कुछ भी नहीं हो पाया। एंड नेक्स्ट डे वो कंप्लेंट भी ऑटोमेटिकली क्लोज हो गई। उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि क्रिप्टो ट्रांजेक्शन को ट्रैक कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है और ये एक इंटरनेशनल इशू होता है। अगर क्रिप्टो फ्रॉड या क्रिप्टो स्कैम आपके साथ होता है तो फिर वहाँ पे सिर्फ तीन से चार परसेंट चांसेस होते हैं कि आपका पैसा वापस होगा। वो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है बाइनेंस फ्रॉड के ऊपर कि किस तरीके से आप बाइनेंस में फ्रॉड हुआ पैसा वापस पा सकते हो, तो वो एक अलग टॉपिक है, आप जाके वीडियो देख सकते हो। फिलहाल अभी उसके ऊपर हम लोग बात नहीं करने वाले, हम लोग सिर्फ यहाँ पे रहेंगे। अब इनके अकॉर्डिंग जो इनके केस के अकॉर्डिंग कंप्लेंट बनती थी वो बनती थी बैंकिंग या फिर यूपीआई के अंदर। तो फिर मैंने इनको बोला कि आप दोबारा से कंप्लेंट को रजिस्टर करवाइए, बिकॉज अगर सही कंप्लेंट होगी तो ही तो आगे जो ट्रैक करेंगे, अदरवाइज आपकी कंप्लेंट यहीं पे पेंडिंग पड़ी रहेगी। तो फिर सब्सक्राइबर से डिटेल लेके मैंने खुद कंप्लेंट को रजिस्टर करवाया और मेरे लिए भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल टास्क था, बिकॉज जो साइबर क्राइम की वेबसाइट थी वो बार बार क्रैश कर रही थी, बार बार लॉग आउट हो रही थी। तो इसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यही था कि अगर कंप्लेंट सही टाइम पे रजिस्टर ना करवा पाए तो जो स्कैमर था, बिकॉज बड़े फ्रॉड में क्या होता है कि स्कैमर अकाउंट से पैसा निकालता है और अकाउंट को बंद कर देता है, तो यही सबसे बड़ा डर था। बट किसी तरीके से वो कंप्लेंट रजिस्टर हो गई, बिकॉज वो कंप्लेंट के लिए मुझे रात को भी जागना पड़ा था एंड जाके रात को फाइनली कंप्लेंट रजिस्टर हुई थी। तो मैंने जो कंप्लेंट रजिस्टर करवाई थी उसके 24 घंटे बाद ही वो कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में असाइन हो चुकी थी एंड वहाँ से सब्सक्राइबर को कॉल आ गया था कि आप पुलिस स्टेशन में विजिट कीजिए, अपने सारी डॉक्यूमेंट की फॉर्मेलिटीज़ को कंप्लीट कीजिए एंड उसके बाद हम इस पर जो भी एक्शन होगा वो लेंगे। तो ऐसे ही सब्सक्राइबर ने वहाँ पे विजिट किया और उसके रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह होती है, फॉर्मेलिटीज़ वगैरह होती हैं, वो उस पर कंप्लीट की एंड मे बी नेक्स्ट डे उसकी एफआईआर भी बन चुकी थी जो कि उसी पोर्टल पे आ चुकी थी हमारे पास। मतलब सब कुछ काम ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है, टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर। अब मेरे पास वो पुरानी वाली कंप्लेंट भी पड़ी, एफआईआर भी पड़ी, बट मैं यहाँ पे दिखा नहीं सकता हूँ बिकॉज वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट इन्फॉर्मेशन होती है। इतना काम होने के बाद ये तो श्योर होता है कि जो साइबर क्राइम या फिर पुलिस डिपार्टमेंट होता है वो आपकी कंप्लेंट पर वर्क करना स्टार्ट कर देता है। बट इसके अलावा एक तरीका और होता है, आप खुद उसको इन्वेस्टिगेट कर सकते हो, खुद बैंक से कॉन्टैक्ट करके वो पैसा रिकवर करवा सकते हो, जो कि मैंने सब्सक्राइबर को गाइड किया, बिकॉज पुलिस तो काम करती है बट आप खुद के एफर्ट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो सेम चीज़ मैंने अपने सब्सक्राइबर को गाइड की उनके कंप्लेन के अकॉर्डिंग कि किस तरीके से आप अपनी बैंक को अप्रोच कर सकते हो कि हमारे साथ इतने इतने पैसे का फ्रॉड हुआ और प्लीज़ हमारा पैसा रिफंड करवाइए। तो उन्होंने इसके रिलेटेड मेल भी की जो कि हमने पूरी तैयार करके दी थी उन्हें एंड वो मेल करने के बाद उनका जो कंप्लेंट रजिस्टर हुई, कंप्लेंट रजिस्टर होने के तीन दिन बाद उन्हें मैसेज आ गया था कि आपका इतना इतना पैसा आपके अकाउंट में वापस क्रेडिट कर दिया गया, जो कि मैं आपको स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे लगा दूंगा, साथ में डेट भी दिखा दूंगा कब ये हुआ था, मे बी तेईस या चौबीस जनवरी के आसपास इनका जो पैसा इनके अकाउंट में वापस आ चुका था, जो कि यहाँ पे तीन ट्रांजेक्शन थी, एक साढ़े चार लाख की, एक डेढ़ लाख के आसपास की और एक एक लाख रुपए के आसपास की। तो इतना पैसा उन्हें वापस हो चुका था। एंड उसके बाद तो मैंने बोला था कि आप इस पर आगे भी डटे रहिएगा, मतलब इस कंप्लेंट पे टाइम टू टाइम अपडेट लेते रहिएगा। अपडेट लेने से क्या होगा कि आपकी कंप्लेंट वीक नहीं पड़ेगी और जो बचा हुआ पैसा है उसको भी वापस करवाने के लिए हम लोग पूरा एफर्ट करेंगे। एंड मैंने बहुत सारी कंप्लेंट्स में देखा है कि लोग कंप्लेन करवाते टाइम बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, इस वजह से उनकी कंप्लेंट काफ़ी टाइम तक पेंडिंग में रहती है। एंड उसके बाद वो कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में फॉरवर्ड हो जाती है, बिकॉज ऑनलाइन जब डेटा ट्रैक नहीं होता है उसके बाद वो कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में जाती है, तो आपकी आपकी जो बैंक स्टेटमेंट वगैरह लेके उस डिटेल को सही किया जा सके एंड दोबारा से भेजा जा सके, जिसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और उतने टाइम में स्कैमर आपका पैसा लेके भाग चुका होता है। तो जब आप फर्स्ट टाइम कंप्लेंट रजिस्टर करवाया करो, कोशिश किया करो सभी डिटेल को सही तरीके से मेंशन करने के लिए। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक कंप्लेंट देखी थी जहाँ पे यूपीआई कंप्लेंट में पर्सन ने अपना बैंक अकाउंट नंबर डाला हुआ था। उससे क्या होगा, यूपीआई कंप्लेंट एनपीसीआई डिपार्टमेंट देखता है और बैंक की जो कंप्लेंट होती है वो बैंक देखती है। अगर आप यूपीआई की कंप्लेंट लेके अपने बैंक में जाओगे तो सीधा मना कर देंगे हमारा डिपार्टमेंट नहीं है, यूपीआई की कंप्लेंट के ऊपर हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। तो फिर अगर आप इस तरीके की गलती करोगे तो उस पर क्या ही एक्शन होगा। और बहुत से लोग क्या मिस्टेक करते हैं, क्रेडिट रिपोर्ट नहीं डालते हैं कि पैसा किस अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। आप लोग क्या करते हो, अपना ट्रांजेक्शन आईडी डालते हो, बैंक अकाउंट नंबर डालते हो, अमाउंट डालते हो, दैट्स इट. आप लोग ये नहीं बताते हो कि किस अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हुआ है। तो उससे क्या होता है कि आपने अपना अकाउंट नंबर डाल दिया, ट्रांजेक्शन आईडी डाल दिया, उस ट्रांजेक्शन आईडी के बाद साइबर क्राइम को उस अकाउंट को ट्रैक करना पड़ता है कि हाँ किस किस अकाउंट में पैसा गया होगा। बट आप पहले डाल दो कि इस यूपीआई में पैसा गया है या फिर इस बैंक अकाउंट में गया है, तो फिर साइबर क्राइम को ज़्यादा ट्रैक व्रैक नहीं करना पड़ेगा। सिंपल वो क्या करेंगे, यूपीआई से जो लिंक अकाउंट है उसको फ्रीज करवा देंगे या आपने जो बैंक अकाउंट नंबर दिया उसे फ्रीज करवा देंगे। इससे क्या होगा कि साइबर फ्रॉडस्टर के पैसा निकालने से पहले वो अकाउंट फ्रीज हो जाएगा। बट आप लोग क्या करते हो, ट्रांजेक्शन आईडी, आपका बैंक अकाउंट नंबर, तो ट्रांजेक्शन आईडी से ट्रैक करने में टाइम तो लगेगा ही, तो उतने टाइम में भी कई बार स्कैमर अपना पैसा लेके गायब हो चुका होता है। और Instagram पे मेरे भी बड़े फेक अकाउंट बने हुए जहाँ पे लोगों को मैसेज करके बोला जाता है कि हम आपके फंड्स वगैरह रिकवर करवा देंगे, तो प्लीज़ उन्हें कोई पे वगैरह मत किया करो, बिकॉज वो एक तरीके के स्कैमर ही होते हैं। जब भी आपका पैसा वापस होगा वो लीगल तरीके से ही होगा, चाहे वो साइबर क्राइम या पुलिस कंप्लेंट के जरिए। कभी भी आपका पैसा हैकिंग के जरिए वापस नहीं होगा, ये चीज़ ऑलवेज याद कर लो। कई लोगों को लगता है कि हाँ हैकर जो हमारी मदद करेंगे पैसा को वापस करवाने के लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। और अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हो तो आप मुझे ईमेल कर सकते हो या फिर Instagram पे मैसेज कर सकते हो। यहाँ पे एक व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हो और अपने अपॉइंटमेंट को बुक कर सकते हो। उसके बाद ही मैं आपका केस चेक कर पाऊंगा। उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यही है बिकॉज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा छोटे छोटे Frauds के मैसेज आते हैं, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार के, जो कि देखना एक मेरे लिए काफ़ी बड़ा टास्क था, बिकॉज टाइम तो सेम ही लगता है एंड इतना ज़्यादा Fraud रिकवर कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। अगर छोटी अमाउंट का आपके साथ Fraud होता है तो आप सिंपल एक काम कर सकते हो, अपने बैंक में जाके चार्ज बैक की रिक्वेस्ट कर सकते हो। चार्ज बैक का एक फॉर्म आता है, आप ऑनलाइन भी जाके भर सकते हो या ऑफलाइन भी भर सकते हो। अगर उसमें पैसा वापस आता है तो ठीक है, अदरवाइज वो पैसा रिकवर नहीं होगा। तो प्लीज़ छोटे अमाउंट के लिए मैसेज मत करना। अगर आपके साथ कोई बड़ा अमाउंट का Fraud हुआ है तो फिर आप लोग अपनी अपॉइंटमेंट को बुक कर सकते हो। अपॉइंटमेंट बुक करने के बाद ही आपके केस को मैं चेक करके उसके ऊपर जो बेस्ट सजेशन होगा वो आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वीडियोज़ के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।